हेलो फ्रेंज नमस्कार आज फिर से मेरे चैनल पर आप सबका स्वावत है चलिए आज हम कद्दू का रायता बनाते हैं देखिए मैंने 200 ग्राम कद्दू लिया है और पीला वाला कद्दू है रायते का टेस्ट पीले कद्दू से बढ़ जाता है और रायते खाने की साथ होना तो बड़ा ही टेस्टी होता है और यह अपनी स्वास्त के लिए इस अच्छा रहता है पेट के लिए और थंडा वी रहता है घर्टीयों में चलिए इस कद्दू को कट कर लेते हैं और इसको इसे छिल्फ के को निकाल देते हैं कर्दू कर रायता बहुत टैश्टी होता है बहुत एजली बन जाता है और खाने का स्वाद बढ़ाता है देखिए कर्दू कट चुका है अभी पहो लेंगे उसमें एक क्लास पानी टालेंगे और कर्दू को डाल देंगे इसी में तो फोड़ा सा पकने के लिए रखेंगे तो फिर ठंडा करके बनाते हैं तैयारी करते हैं अब तक देखिए मैंने क्या-क्या मसाली लिए इसके लिए कि देखिए मैंने यहाप पर काला ब्लेक सॉल्ट हरे धनिये हरी मिर्ची कि साधा नमाक जीरा पाउडर चीनी तोड़ी सी और मैंने यहां पावधिना पावडर लिया अगर आपके पास हरा पावधिना प्रेस है तो भी ले सकते हैं मैंने पर पावडर लिया यहां पर कि देखिए मैंने यहां पर आधा कि इंठाइसो ग्राम दाई लिया मैं इसको फेर लेती हूं मतला फैंट लेती हूं तोड़ा सा तक तक कद्दू बल रहा है अगना चलिए देखते हैं कद्दू पक चुका है कि हां देखिए इसको ऐसे तोड़के तूट रहा है मतला पक निकाल लेते हैं कि पानी चंबच की मदद से मैस कर लेंगे अगर आपके पास मैसर नहीं है तो आप चंचे से या किसी भी चीज से कर सकते हैं और इसको फूल देख ठंडा कर लें नहीं तो दई भट जाएक ना जादा गरम हुगा तो थोड़ा सा तो देखिए मैंने मैस कर दिया है बस इसको एक मिट का बेट करते हैं एक मिट में चंटा हो जाएगा थोड़ा सा थंडा होना चाहिए बस देखिए अपना कद्व थंडा हो चुका अब इसको दही में आड़ करेंगे पूरा एट करेंगे मैंने तली के साथ से अंदाज से संदिया तक अब इसलिए आज समय हरी मिर्ची एट करेंगे थोड़ी सी चीनी एट करेंगे साथ के अब साथ जितना मिट आपको पसंद है सादा नमाक ताला सॉल्ट जीरा पाउडर हारे दनिया और पोदिना पाउडर इसको मिला नहीं सबको इतना सुंदर कदर आया इसका अब बहुत टैस्टी भी बनाएं खाने से पता चलेगा थोड़ा सा इसको रेड़ी करेंगे देखें मैं आप इसको थोड़ा सा रेड़ी कर रहे हूं अगर आपको मेरा वीडरी पसंद आए तो प्लीज लाइट करना सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर आपको तिख्या पसंद है तो आपको और पीचीज आड़ कर सकते हैं देखिए अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा प्लीज प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना और शेयर करना और मुझे अपनी रेसिपियों के वारे में बताना कि कद्दू में कोई कमी है त अ झाल, धुझे तो तो इसने काईब मेरा वीडियों के तो सकते हैं अपनी आपको और मुझे प्लीज सब्सक्राइब एन रेसाब करना और मुझे तो आपको ढुझे एन रेसाना आपको और मुझे दो आपको लाएब तो